हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Market Gyan में। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं Infosys लिमिटेड के बारे में। Infosys लिमिटेड का जैसा कि आपको सिनेरियो पता ही है, Q4 के रिजल्ट आने के बाद मिक्स्ड कमेंट्स आपको देखने को मिल रहे हैं। अब यहाँ पे जब भी मैं Infosys लिमिटेड के बारे में कुछ भी पॉजिटिव बोलता हूँ, मुझे दो तीन कमेंट्स आते हैं सेम पर्टिकुलर बंदों से, जो कि बोलते हैं कि आपने शेयर खरीद रखा है इसलिए आप इसके बारे में पॉजिटिव बता रहे हो। तो भाई ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि जो शेयर मैं खरीदता हूँ बस उसी को पॉजिटिव बनाता हूँ। यहाँ पे आप कंपनी की प्रोफाइल देख सकते हो, कंपनी का ट्रैक रिकॉर्ड देख सकते हो, कंपनी का बिजनेस विजन देख सकते हो और कंपनी का यहाँ से फ्यूचरिस्टिक जो विजन चल रहा है, पार्टनरशिप डील्स चल रही हैं वो भी देख सकते हो। तो आपको इस चीज़ पर तो बिल्कुल डाउट होना ही नहीं चाहिए कि कंपनी खराब है या कंपनी का शेयर बिल्कुल भी परफॉर्म करने वाला नहीं है। तो उसी के रिगार्डिंग मैं आपको पांच ब्रोकिंग फर्म के टारगेट्स बताने वाला हूं। आफ्टर Q4 result इन पांच ब्रोकिंग फर्म्स ने क्या इसके टारगेट बताए हैं शॉर्ट टर्म के, और क्या उन्होंने बाइंग की रेटिंग दी है, सेल की रेटिंग दी है या फिर यहाँ पे होल्ड करने की रेटिंग दी है। इन सारी चीज़ों पर डिस्कशन करने वाले हैं। तो वीडियो को प्लीज़ पूरा जरूर देखिए सो that आपको क्लैरिटी मिल जाए और आप ऐसे कमेंट ना करो। और यहाँ पे चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। एक बारी जल्दी से इसके सिनेरियो पर नजर डाल लेते हैं। पिछले चार दिनों से अगर आप यहाँ पे देखोगे तो ये प्राइस आपको देखने को मिल रही है, क्योंकि इस बारी बहुत ही ज़्यादा जो गैप आया है मार्केट में वो ड्यू टू हॉलीडेज आपको देखने को मिल रहा है। सत्रह सौ इक्यावन रुपये के आसपास Infosys की आपको क्लोजिंग देखने को मिल रही है और करीबन पॉइंट फोर नाइन परसेंट की आपको अपसाइड मूवमेंट देखने को मिला था जिस दिन इसका Q4 result आया था। अब जब Q4 result आया, वो आफ्टर मार्केट क्लोजिंग आया, तो उसका इंपैक्ट आपको इस शेयर प्राइस पे पड़ते हुए अभी तक तो नज़र नहीं आ पाया है। तो क्या कल जब मार्केट ओपन होगा तो उसका इंपैक्ट पड़ेगा, पॉजिटिव पड़ेगा, नेगेटिव पड़ेगा, इन सारी चीज़ों पर भी हम डिस्कशन करने वाले हैं। उससे पहले मैं आपको ये दिखाऊं कि पिछला एक साल इस कंपनी का कैसा गया है। तो पिछले एक साल मैं ये तो नहीं बोलूँगा कि बहुत ही ज़्यादा औसम गया है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। केवल अट्ठाईस परसेंट के आसपास के रिटर्न है पिछले एक साल में। लेकिन कंपनी जिस अकॉर्डिंग यहाँ पे डिविडेंड देती है, कंपनी जिस अकॉर्डिंग यहाँ पे ओवरऑल सिनेरियो क्रिएट करती है, वो काफ़ी ज़्यादा इसको एक अच्छी कॉल बना देता है लॉन्ग टर्म के लिए। शॉर्ट टर्म के लिए तो आपके पास बहुत ज़्यादा रिस्क और रिटर्न वाले रिटर्न्स हैं, यहाँ पर स्टॉक्स हैं, लेकिन अगर आप यहाँ पे देखोगे ये एक ऐसा स्टॉक है कि अगर आपने इसमें टाइम दे दिया तो डेफिनेटली आपको यहाँ पर रिस्क तो बिल्कुल खत्म हो ही जाती है और साथ ही साथ रिटर्न्स भी अच्छे खासे बन जाते हैं। अब मैं आपको कुछ जो एडीआर वगैरह है उनका डेटा दिखाने से पहले मोतीलाल ओसवाल आखिर इस पर्टिकुलर स्टॉक पर क्या रिकमेंडेशन दे रहे हैं आफ्टर Q4 result वो दिखा देता हूं। फिर इसके बाद बाकी चार ब्रोकिंग फर्म्स की बात करने वाले हैं। यहाँ पे आप देखो बाय Infosys, सबसे पहली बात कि बाइंग की कॉल है, ना सेल ना होल्ड, बाइंग की कॉल है। तो बाय Infosys टारगेट ऑफ 2000, जो 1750 का शेयर चल रहा है उसको यहाँ पे ढाई सौ रुपये और इंक्रीज होके दो हज़ार रुपये के टारगेट मोतीलाल ओसवाल की तरफ से दिए गए हैं। तो जो भी लोग कमेंट कर रहे थे, अब आप देख सकते हो यहाँ पे मेरा नाम या Market Gyan कहीं नहीं लिखा है, यहाँ पे मोतीलाल ओसवाल लिखा है, उन्होंने यहाँ पे बाइंग की रेटिंग दी है, तो अब इसमें मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ।
आगे अगर इस रिपोर्ट को कंसीडर करोगे तो ओवरऑल मैं अगर आपको डायरेक्टली बताऊं कि इनको भी जो क्यू फोर रिजल्ट है वो बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव तो नहीं दिखे हैं, लेकिन जिस अकॉर्डिंग जो ग्रोथ दिखाई है रेवेन्यू में और यहाँ से जो टारगेट लेकर कंपनी चल रही है वो इनको काफ़ी ज़्यादा इंप्रेसिव नज़र आई है। उसी के अकॉर्डिंग अगर आप यहाँ पे देखोगे तो मोतीलाल ओसवाल की तरफ से बाइंग की रेटिंग दी गई है और यहाँ पे बोला गया है कि ड्यू टू सर्टेन रीज़न जो इस बारी क्वार्टर फोर रिजल्ट आया है वो हैम्पर हुआ है, अदरवाइज ऐसा कुछ सिनेरियो नहीं है। कंपनी ऑलरेडी बहुत अच्छा परफॉर्म कर रही है और यहाँ पे आगे भी करते हुए नज़र आने वाली है। अब मैं आपको एक बारी जो Infosys लिमिटेड एडीआर का डेटा है वो दिखा देता हूँ, उसके बाद फिर हम यहाँ पे जो चार ब्रोकिंग फर्म है उनके टारगेट के बारे में भी बात करने वाले हैं, जिसमें आपको शेयर खान जैसी कंपनी भी देखने को मिलने वाली है। तो Infosys लिमिटेड का जो एडीआर है आफ्टर क्यू फोर रिजल्ट काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव यहाँ पे आपको इंपैक्ट दिखाते हुए नजर आया है। करीबन साढ़े तीन परसेंट की आपको यहाँ पे कल की क्लोजिंग जो है वो देखने को मिली थी, यानी कि फ्राइडे की जो क्लोजिंग थी वो आपको देखने को मिली थी। तो डेफिनेटली जब से क्यू फोर रिजल्ट आया उसके बाद जो एडीआर है वो थोड़ा सा वीक परफॉर्म कर रहा है और मेरे को बहुत सारे कमेंट्स आए हैं कि जो शेयर है वो कल यानी कि मंडे को सोलह सौ रुपये तक चला जाएगा, कोई बोल रहा है पंद्रह सौ पचास रुपये तक चला जाएगा, तो कोई मिक्स यहाँ पे आपको कमेंट्स देखने को मिल रहे हैं। तो क्या सच में ऐसा होने वाला है? मेरे अकॉर्डिंग शायद ऐसा नहीं हो। हो सकता है आपको कि थोड़ा सा नेगेटिव मूवमेंट देखने को मिले, हो सकता है आपको एट पार पे भी क्लोजिंग देखने को मिले। तेजी के चांसेस थोड़े से कम है। डायरेक्टली मैं स्ट्रेट फॉरवर्ड होकर आपको बता देता हूँ कि कल जो Infosys है उसमें तेजी के चांसेस थोड़े से कम है, लेकिन ओवरऑल सिनेरियो को कंसीडर किया जाए तो यहाँ पे आपको कल आपको बहुत ही एट पार या फिर थोड़ी सी नेगेटिव क्लोजिंग देखने को मिलेगी। ऐसा कुछ नहीं होगा कि एकदम से ड्रास्टिक आपको कोई नेगेटिव यहाँ पे सिनेरियो बनते हुए नजर आ जाए, क्योंकि रिजल्ट अच्छा नहीं है तो बुरा भी नहीं है, यानी कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे तो अच्छा नहीं है, लेकिन ईयर ऑन ईयर बेसिस पे तो अच्छा ही है ना। तो डेफिनेटली मेरे अकॉर्डिंग ऐसा कुछ होने वाला नहीं है। बाकी आपका क्या ओपिनियन है आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। अब मैं आपको लेके चलता हूँ शेयर खान, आके शेयर खान ने यहाँ पे क्या टारगेट दिए हैं। आप यहाँ पे देखो बाय Infosys, फिर से आप देख पा रहे होगे जिन्होंने भी कमेंट किया था, यहाँ पे Market Gyan नहीं लिखा है, शेयर खान लिखा है। बाय Infosys, बाय करिए, ऐसी यहाँ से रिकमेंडेशन है। इक्कीस सौ पचास रुपये के टारगेट निकल के आ रहे हैं। तेरह अप्रैल 2022 की ये रिपोर्ट है। इक्कीस सौ पचास रुपये के टारगेट हैं, बाइंग की रिकमेंडेशन है, ना होल्ड ना सेल। आपको यहाँ से पूरी तरीके से शेयर खान की तरफ से क्लैरिटी दे दी गई है कि जो कंपनी है वो अच्छी खासी है, परफॉर्म अच्छा खासा कर रही है, आने वाले टाइम में भी अच्छा खासा परफॉर्म करेगी। आप इसको खरीद के रख सकते हो इक्कीस सौ पचास रुपये के टारगेट के लिए। अब यहाँ पे अरिहंत कैपिटल वो क्या कहते हुए नजर आ रहे हैं। अरिहंत कैपिटल ने यहाँ पे बोला है न्यूट्रल Infosys टारगेट ऑफ 1659, यानी कि इनके अकॉर्डिंग जो कंपनी है उसका क्यू फोर इतना ख़राब है कि अब यहाँ से जो कंपनी है वो अच्छा परफॉर्म नहीं करेगी और इसका शेयर प्राइस भी अच्छा परफॉर्म नहीं करेगा। तो इनके अकॉर्डिंग जो सत्रह सौ पचास रुपये के टारगेट वाला जो अभी शेयर चल रहा है उसका जो टारगेट है वो सोलह सौ उनसठ या साठ के आसपास देखने को मिलेगा। तो डेफिनेटली आपको ये जो रिपोर्ट देखने को मिल रही है 16 अप्रैल 2022 की देखने को मिल रही है। तो मैंने आपको तीन ब्रोकिंग फर्म के अभी तक बताए हैं। अब हम सबके फेवरेट एम के ग्लोबल फाइनेंस, इन्होंने क्या बोला है, बाय Infosys टारगेट ऑफ 1970, यानी कि 1970 रुपये के टारगेट निकल के आए हैं। इन्फोसिस पे बाइंग की रिकमेंडेशन दी है। इस ब्रोकिंग फर्म को मैं ज़्यादा कंसीडर नहीं करता हूं क्योंकि इनके जो टारगेट्स हैं वो बहुत जल्दी अचीव नहीं होते हैं और टारगेट्स भी कुछ ऐसे होते हैं जिन पे भरोसा करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो 14 अप्रैल की रिपोर्ट निकल के आती है। अब मैं लास्ट आपको जो आपको ब्रोकिंग फर्म निकल के आती है के आर चौकसी, उन्होंने यहाँ पे क्या बोला है, उन्होंने भी buy Infosys target of 2094, यानी कि करीबन करीबन इक्कीस सौ रुपये के टारगेट दे दिए हैं, बाइंग की रिकमेंडेशन दे दी है के आर चौकसी की तरफ से। 16 अप्रैल 2022 की यहाँ पर रिपोर्ट निकल के आती है। तो यहाँ पे मैंने डायरेक्टली नाम के साथ मनी कंट्रोल की रिपोर्ट आपको दिखाई है, यहाँ पे मैंने एडिटिंग नहीं की है, आपको पूरी तरीके से मिल जाएगी रिपोर्ट, आप जाके देख सकते हो। तो जो भी लोग नेगेटिव कमेंट करते हैं प्लीज़ पहले थोड़ा सा बेस बना लीजिए उस नेगेटिव कमेंट का, उसके बाद ही कमेंट करिए, सो that उसमें कोई एक सिनेरियो भी बने डिस्कशन करने का। तो ये सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिएगा, चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।